सोम नदी की टूटी पटरी, खानुवाला गांव पानी में डूबा। बाढ़ के पानी में डूबने से किसान की मौत। गांव में चार पाँच फीट तक पानी भर गया। छतों के ऊपर ग्रामीणों ने शरण ली। पानी घुसने की सूचना मिलते ही खानुवाला के रिश्तेदार परिचित मदद के लिए मौके पर पहुंचे। हरियाणा के यमुनानगर के छछरौली क्षेत्र में बाढ़ के पानी की वजह से सोम नदी की पटरी टूट गई और देखते ही देखते खानुवाला गांव पूरी तरह से पानी में डूब गया। गांव में चार पाँच फीट तक पानी भर गया। ग्रामीण सामान वगैरह भी इकट्ठा नहीं सके। खानुवाला में बाढ़ का पानी घुसने की सूचना मिलते ही खानुवाला के रिश्तेदार परिचित मदद के लिए, के लिए मौके पर पहुंचे। गांव के बाहर पानी कम होने का इंतजार करते रहे। ग्रामीण गगन अमराव ने बताया कि गांव में पहले भी पटरी टूट गई थी, जिससे पानी भर गया था। घरों में पानी घुसने लोगों को अपने घर की छतों का सहारा लेना पड़ा। उधर ग्रामीणों के रिश्तेदार भी ट्रैक्टर ट्राली लेकर मदद के लिए खानुवाला में पहुंचने लगे हैं। दरअसल ये हालात पहाड़ों पर लगातार हुई बारिश होने से सोमनदी में उफान होने से बने हैं। तेज बहाव से भमनौली गांव के पास से सोमनदी की पटरी टूटते ही देखते ही देखते करीब आधा दर्जन गांवों में पानी घुस गया। ग्रामीण सुखदेव, अमरजीत, नरेंद्र व रामकरण के मुताबिक हर साल प्रशासन बाढ़ बचाव कार्य को दुरुस्त रखने का दावा करता है, लेकिन जब बाढ़ आती है तो सभी दावे हवाई होते हैं। हर मानसून में साल खानुवाला, चिंतपुर, लोपो, तिहाणो इन गांव में कहीं ना कहीं सोम नदी की पटरी टूट जाती है, जिससे काफी नुकसान होता है। ग्रामीणों की मांग है कि सोम नदी के किनारे पर पक्का कंक्रीट का कार्य किया जाए तो इस परेशानी से बचा जा सकता है। बाढ़ के पानी में चिंतनपुर गांव पचपन वर्षीय किसान सतपाल डूब गया। इससे उसकी मौत हो गई। किसान का शव एनडीआरएफ की टीम ने तलाश कर बरामद कर लिया है। किसान की पुलिया से नीचे गिरकर पानी में डूबने से मौत हुई है।